वाला चुनाव है आप यहां इतनी जोर से नारा दे रहे हैं जब जब OPEERS का नाम उठता है आप नारा देते हैं आप तालिया बजाते हैं क्यों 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 कि ये आपकी मांग है ये आपकी मांग है जो थुकराई जा रही है अगर ये Congress के प्रदेशों में ये मांग पूरी ह सकती है अगर पुरानी पेंशन आपको मिल सकती है कॉंग्रेस के प्रदेशों में तो बाकी प्रदेशों में क्यों नहीं मिल रही है इस सच्चाई को समझे बीजेपी भाजप्पा आपके प्रदेश में पाथ साल से राज कर रही है इनके नेता आते हैं कहते हैं फिर से वोट दीजिए डबल एंजिन की सरकार चलेगी कहते हैं कि नहीं कहते हैं पताईए तो कभी आपने सोचा हैं कि अभी कह रहे हैं डबल एंजिन की सरकार पिछले पाथ सालों में कहा थे पिछले पाथ सालों में क्या नहीं थी डबल एंजिन की सरकार थी ना क्या हुआ तेल भरना भूल गए से एंजिन में तेल नहीं गया क्योंकि देश का सारा तेल बड़े दे रहा है पहचानिए सच्चाई को आज ये नौजवान जो यहां पे खड़े हैं यहां पे खड़े हैं बताइए कितनों को रोजगार मिला है पिछले पाथ सालों में मिला मिला आपको रोजगार? नहीं मिला नहीं मिला न? तो सरकार का सबसे पहला करतवि क्या होता है जनता के प्रती? नोत्री सबसे बड़ा क्यूं? मेरी बेहने बैठी वही हैं. आप अपने बच्चों की परवरिष क्यूं करते हैं? प्रेम से उनकी देखबाल करते हैं, उनको शिक्षित करते हैं, क्यों? ताकि उनका भविश्य बने, बड़े होकर वो आत्म निर्भर हो, आपका भी देखबाल करें, इसी लिए ना, तो सरकार का क्या करतव ये बनता है आपके प्रती? कि आपके जो बच्चे हैं, जिनके आपने परवरिश्की हैं, जिनको पढ़ाया, लिखाया हैं, उनको आगे बढ़ाएं, उनका भविश्य बनाएं, लेकिन ये भाजपा की सरकार, जो पात सालों के लिए यहां चल रही हैं, केंद्र में भी हैं, तमाम साधन हैं इनके पास, लेकिन इनके राज में 63,000 पद खाली हैं, 63,000 रोजगार नौत्रियां खाली हैं, यहां इसी सबा में हजारों युवा मुझे दिख रहे हैं, जिनको रोजगार नहीं मिला, क्यूं नहीं दिया आपको, खाली क्यूं रखे हैं ये पद, जब कॉंग्रेस कहती है, कि पहली मं केंतरी मंडल की मीटिंग में ही, हम 1,00,000 रोजगार देने के लिए हम निड़ने लेंगे, तो इनके नेता क्या कहते हैं, कहते हैं, कहते कि यह हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, अच्छा, तो फिर 36 गड़ में कॉंगरेस की सरकार ने कैसे कर डाना, आज 36 गर में सब से कम ब रोज़गार दियें तीन सालों में राजिस्थान में कॉंग्रेस की सरकार है एक लाग तीस हजार नौक्रियां दियें और यहां 63,000 पद खाली पड़े हैं यहां के नौज़वान परिशान हो गए हैं शिक्षित हैं मेहनती हैं और नौक्रियां चाह रोज़गार लें अपने परिवारों की देखबाल करें पैसे कमाएं और वो इच्छाएं पूरी नहीं हो रही हैं इसी यह भटक रहे हैं और नशा पहलाया जा रहा है लेकिन रोज़गार नहीं दिया जा रहा है यह सच्चाई हैं कि तीस लाख अबादी हैं यहां युवाओं की लगभग और आप हजारों पत खाली रख रहे हैं आप नौकरियां नहीं दे रहे हैं यह सच्चाई